अगर आपको भी आलू खाना पसंद है, आलू खाने के शौकीन हैं और आलू की अगर कोई तीखी चटपटी सी कोई रेसिपी ट्राई करना चाहते हैं ना, जो बनाने में बहुत आसान हो और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी हो ना, तो ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है, क्योंकि आज हम बहुत ही मज़ेदार रेसिपी शेयर करने वाले हैं आलू की। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए यहाँ पर हमने ये छोटी वाली जो आलू होती है ना, वो हमने इस्तेमाल करना है इस रेसिपी को बनाने के लिए। जो बड़ी आलू होती है उसको तो हम बहुत आसानी से सब्जियों में इस्तेमाल कर लेते हैं, बहुत ही ईजिली उसका हम छिलका हटा पाते हैं। लेकिन जो छोटी आलू होती है ना, हम सोच में पड़ जाते हैं कि इसको हम कैसे छीलें या इसका हम क्या बनाएं। तो ये रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो यहाँ पर हमने वन के जी आलू लिया हुआ है छोटी वाली, इसको अच्छे से हमने पानी से साफ़ कर लिया है और चलिए अब इसको हम बॉयल कर लेते हैं। तो इसे हमें बहुत ज़्यादा देर नहीं बॉयल करना है, हमने हाई सी हाई फ्लेम पर दो सीटी लगाई हुई है इसमें। तो ये देखिए आलू अच्छे से बॉयल हो चुके हैं, इन्हें ओवर कुक हमें नहीं करना है। हाई फ्लेम पर केवल दो सीटी हमने लगाई है और उसके बाद चलिए अब इसका हम छिलका हटा लेते हैं। तो ये लीजिए आलूओं को तो हमने अच्छे से बॉयल कर लिया है, आप देख सकते हैं। और ये दिखने में जितनी सुंदर लगती है ना छोटी आलू, खाने में भी उतनी ही टेस्टी होती है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर हमने पैन लिया है, गैस हमने ऑन कर दी है। अब इसमें डालेंगे बटर। तो बटर का हमने ये एक क्यूब लिया हुआ है, आप इसमें कोई तेल या घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बटर हल्का सा मेल्ट हो चुका है, तो अब इसमें डाल देते हैं ये छोटी वाली आलू जो कि हमने बॉईल करी अभी ना। और इसीलिए मैंने बोला ना कि इसे बहुत ज़्यादा बॉयल नहीं करना है, अगर बहुत ज़्यादा बॉयल कर देंगे ना तो उतना टेस्टी ये नहीं लगता है। तो अब इसको दो से तीन मिनट के लिए हम फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पर। और इसमें से कुछ हम थोड़े से फ्लेवर के लिए ऐड करते हैं कुटी हुई लाल मिर्च। तो ये टेस्ट के अकॉर्डिंग आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा सा तीखा और चटपटा हम बना रहे हैं ना, तो क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा हमने रखी है। थोड़ा सा इसमें नमक डाल देते हैं, यानी कि टेस्ट के अकॉर्डिंग, और इसको हम मिक्स कर देंगे। और इसी तरीके से हम चलाते हुए ना इसको हल्का सा गोल्डन ब्राउन कर लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं करना है, हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाएगा ना, बस उतनी ही देर तक करना है। और इसको फ्राई करने के लिए आप कोई तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप चाहें ना तो घी में भी इसको फ्राई कर सकते हैं। तो ये देखिए अब ये बढ़िया सा कलर आ चुका है ना, इस पे देख सकते हैं आप, हल्की सी कोटिंग आपको रेडनेस दिखाई दे रही होगी ना। तो बस इसी टाइम पे हमें क्या करना है ना, इसको हमको निकाल लेना है एक प्लेट में। इससे ज़्यादा हम इसे फ्राई नहीं करेंगे। इसका कलर बहुत ही प्यारा आ गया है और आप सोच सकते हैं कि आलू बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो अब हम दोबारा से एक क्यूब बटर का डालेंगे उसी पैन में और बटर हल्का सा गर्म होगा तब इसमें डालेंगे एकदम बारीक कटा हुआ लहसुन। लहसुन से बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है, तो इस्तेमाल आप ज़रूर कीजिएगा। और अगर लहसुन नहीं खाते हैं ना तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। एक छोटी चम्मच इसमें जीरा डाल देते हैं। कुछ समय के लिए इसको हम रोस्ट कर लेते हैं, यानी कि इसमें फ्राई कर लेते हैं बटर के साथ। इसको ज़्यादा देर नहीं करना है, केवल कुछ सेकंड के लिए हम इसको फ्राई करेंगे। इसका हल्का सा कलर बस चेंज होने देना है हमें।
और ये देखिए, इसका हल्का सा कलर चेंज हो चुका है ना तो बस इसी टाइम पे हमें ये जो आलूओं को फ्राई किया हुआ था ना तो ये आलू इसमें हम डाल देते हैं। और इसमें अब हम डालेंगे, यहाँ पे हमने टोमेटो सॉस लिया हुआ है दो बड़े चम्मच, बहुत ही बढ़िया इसका टेस्ट आता है तो इसका इस्तेमाल तो आप ज़रूर कीजिएगा, इसको स्किप नहीं करिएगा। और एक चम्मच के जितना इसमें डालेंगे हम ग्रीन चिली सॉस, ये थोड़ा सा तीखा और चटपटा ही काफ़ी अच्छा लगता है। बाकी अगर आप तीखा कम खाते हैं ना तो सारी क्वांटिटी जो है मिर्ची की और सॉस की कम कर सकते हैं। थोड़ा सा इसमें नमक और डाल देते हैं, क्योंकि जब हमने आलूओं को फ्राई किया तो ना हमने नमक टेस्ट किया, थोड़ा कम लग रहा था। तो ये थोड़ी सी हमने कटी हुई हरी मिर्ची ली है, इसको हमने थोड़े से बड़े टुकड़ों में कट किया है, ये डाल देते हैं। ये दिखने में बहुत ही सुंदर लगता है और थोड़ा सा तीखा लगता भी है खाने में। तो बस अब इसको हम मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। और ये सॉस डालने के बाद ना हमें इसे बहुत ज़्यादा देर नहीं पकाना होता है। तो बस दो मिनट के लिए इसको हमने और पका लिया है अच्छे से, ये देखिए। और नमक आप ना हल्का सा टेस्ट करके ही डालें, नमक ज़्यादा इसमें नहीं इस्तेमाल करें। और ये देखिए, ये दिखने में कितनी सुंदर लग रही है ना। तो ये जो आलू की हमने ये रेसिपी बनाई हुई है ना, आप इसको रोटी, पूड़ी, पराठे किसी के साथ भी खाएंगे, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। और चाय के साथ तो इसकी बात ही कुछ और है। तो एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बनाने में बहुत आसान है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो बस गैस को हमने ऑफ़ कर दिया है। आधी छोटी चम्मच के जितना काली मिर्च का पाउडर हमने डाल दिया है, गैस बंद करने के बाद डाला है। बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती डाल देते हैं और इसको हम अच्छे से मिला देते हैं, यानी कि मिक्स कर देते हैं। आप इसमें थोड़ा सा चाट मसाला भी डाल सकते हैं, उससे थोड़ा ये खट्टा हो जाएगा और बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है उससे। तो ये देखिए, आलू का आप कलर देख सकते हैं, लग रहा है ना बहुत ज़्यादा टेम्पटिंग। तो चलिए अब इसकी हम प्लेटिंग कर लेते हैं और आलूओं का आप कलर देख सकते हैं, इसका टेक्सचर देखिए लग रहा है ना बहुत ज़्यादा yummy. तो सच में ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। आलू की तो आपने बहुत सारी सब्जी बनाई होगी, बहुत तरीके की आपने रेसिपीज ट्राई की होगी, लेकिन एक बार आप ये छोटे वाले आलू की रेसिपी बनाकर ये वाली ज़रूर ट्राई कीजिएगा। गारंटी है ना कि आप इसके फ़ैन हो जाएंगे, ये इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है। थोड़ी सी तीखी और चटपटी होती है, खाने में बहुत ज़्यादा मज़ेदार की होती है। और आप इसको ना चाय के साथ खाएंगे ना तो बहुत ही मस्त लगती है ये। रोटी चावल पूरी पराठे किसी के साथ भी खाएंगे बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और बनाने में तो बहुत ही आसान है। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा और ट्राई करने के बाद अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं ना तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं ना तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हम मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।